कुही शहर के विभिन्न हिस्सों में समस्या बढ़ गई है। पिछले एक महीने से वार्ड नंबर तेरह में सफाई नहीं हुई है। स्थिति यह है कि प्रशासन के साथ साथ नगर सेवक भी इन समस्याओं पर ध्यान नहीं दे रहे हैं।
इसके चलते शहर के कई हिस्सों में कूड़े के ढेर पर अतिक्रमण की समस्या बढ़ गई है। नगर पंचायत चुनाव को एक महीना बीत चुका है और मेयर और पार्षद चुनाव से पहले बहुत घोषणाएं की जा रही थी कि हम ऐसा करेंगे, लेकिन एक बार चुने जाने के बाद सारे वादे भूल दिए जाते हैं। उन्हें नागरिक समस्या बताते हैं, चूँकि प्रशासन कोई काम नहीं कर रहा है, इसलिए पार्षद कुछ भी करने में अपनी असमर्थता दिखाते हैं। साथ ही नगर पंचायत बमबारी कर रही है क्योंकि पैसा नहीं है तो सरकार का पैसा जाता है, लेकिन लोग इससे खुश नहीं हैं, इसलिए नागरिकों को परेशानी हो रही है। शहर के विभिन्न वार्डों में मासिक सफाई नहीं होती है। साफ है कि कागज पर दिखाकर प्रशासन और अधिकारियों को गुमराह किया जा रहा है, लेकिन वरिष्ठ अधिकारी भी मांग कर रहे हैं कि उनकी जांच की जाए और संबंधित ठेकेदारों के खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जाए। वार्डवार वार्डों में नगर सेवकों को नागरिकों की समस्याओं से अवगत कराया जाता है, बावजूद इसके अनदेखी की जा रही है। कुछ शहरी क्षेत्रों में कचरे को कचरा प्रबंधन केंद्र तक ले जाना और उसका प्रसंस्करण करना आवश्यक है, लेकिन कचरे को इकट्ठा करके सड़क के किनारे कुही से खोबना के पास धुंधली तरीके से फेंक दिया जाता है। कुही नगर पंचायत के मुखिया हैं, उन पर आंखें मूंद लेने का आरोप लगाया। साथ ही शहर के कई हिस्सों में कूड़ा करकट और अतिक्रमण की समस्या दिन ब दिन बढ़ती जा रही है। नागरिक भुगत रहे हैं। तहसील कार्यालय, बाजार चौक, मंडलम रोड, पंचायत समिति चौक, न्याय मंदिर क्षेत्र वार्ड में नागरिकों के उत्पीड़न की सफाई नहीं हो रही है और कई क्षेत्रों में नागरिकों की शिकायतों पर भी ध्यान नहीं दिया जा रहा है। कोरोना काल की पाबंदियां हटने के साथ ही शहर में सभी तरह के लेन देन फिर से शुरू हो गए हैं। बाजार के चौराहों पर हमेशा कूड़े के ढेर लगे रहते हैं और शहर की कई सड़कें पहले से ही कचरे से अटी पड़ी हैं। ऐसे में नागरिकों को सड़क पर चलने में काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। इसी तरह शहर के कई हिस्सों में कूड़े के ढेर लगे हैं और दो तीन महीने से नहीं उठाया जाता है। लोगों के घरों के सामने कचरा जमा होना शुरू हो गया है। खासकर वार्ड नंबर घनी आबादी वाले क्षेत्रों में कूड़े के ढेर पाए जाते हैं। कई वार्डों में कुछ सफाई कर्मी काम करते नजर आते हैं, जबकि अन्य जमादारों को दिखाई नहीं देने वाले क्षेत्रों में जाते हैं और जले हुए क्षेत्रों में कूड़े के ढेर मिलते हैं। कई वार्डों में कुछ चौकीदार काम करते देखे जाते हैं, जबकि अन्य ऐसे क्षेत्रों में जाकर बैठते हैं जो चौकीदारों के लिए अदृश्य होते हैं, क्योंकि वे नियंत्रित नहीं होते हैं और उन पर कार्रवाई नहीं की जाती है। कुही से BCN news के लिए संजय अतकरी की रिपोर्ट।